अस्सलाम वालेकुम students, class third primary subject EVS. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है animal live in different places. इससे पहले हमने एनिमल्स के बारे में पढ़ा था, तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि एनिमल्स जो हैं वो मुख्तलिफ़ जगहों पे रहते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे animals live in the trees, दरख्तों पे कौन कौन से एनिमल्स रहते हैं। उसके बाद है एनिमल लिव इन वाटर, कुछ एनिमल्स पानी में रहते हैं। एनिमल्स लिव ऑन लैंड, कुछ एनिमल्स ज़मीन पे रहते हैं। Some animals fly on the sky, कुछ आसमान में उड़ते हैं। Some even live in our houses, और कुछ जो हैं वो हमारे घरों में भी रहते हैं। तो सबसे पहले हम लिखेंगे animals live in the trees. तो ट्रीज़ पे कौन कौन से एनिमल्स रहते हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्रो, कौवा, स्पैरो, उसके बाद है स्क्वेरल, उसके बाद है कंगारू, उसके बाद है ओवल। ये जो एनिमल्स हैं ये कहाँ पे रहते हैं? ट्रीज़ पे रहते हैं। दूसरा जो पार्ट है हमारा वो है animal live in the water, animal पानी में रहने वाले जानवर। तो पानी में कौन कौन से रहते हैं? फिश है, क्रोकोडाइल है जिसको हम मगरमच्छ बोलेंगे, फ्रॉग, डक, टोरटाइज। तो ये हैं पानी में रहने वाले जानवर। उसके बाद है animal live on the land, ज़मीन पे रहने वाले जानवर, जैसा कि लायन, शेर, एलिफेंट, एलिफेंट है, हॉर्स है, काउ है, टाइगर है। ये है एनिमल लिव ऑन लैंड, ज़मीन पे रहने वाले जानवर। उसके बाद है animal fly in the sky, आसमान में उड़ने वाले। तो ईगल है, क्रो है, स्पैरो है, पिजन है और ओल है। इस तरह बहुत सारे एनिमल्स हैं। उसके बाद some animals even live in our houses कुछ जानवर जो हमारे घरों में रहते हैं। तो आपने अपने घरों में देखा होगा कैट को भी डॉग को भी काउ को भी हॉर्स को भी। तो यहाँ पे हम लिखते हैं हमारे घरों में क्या क्या रहता है। कैट, बिल्ली, डॉग, काउ, गोट, हॉर्स। तो ये जो जानवर हैं ये हमारे घरों में भी पलते हैं। तो हमने देखा एनिमल्स जो हैं वो मुख्तलिफ़ जगहों पे रहते हैं। जैसे हमने पहले देखा animals live in the trees दरख्तों पे कौन कौन से एनिमल्स रहते हैं। हम क्रो है, स्पैरो है, स्क्वेरल है, कंगारू है, अवल है, इस तरह पैरट है। एनिमल्स लिव इन वाटर, पानी में रहने वाले जानवरों के बारे में हमने देखा। Fish, crocodile, frog, duck, tortoise, ये सब पानी में रहने वाले जानवर हैं। उसके बाद एनिमल लिव ऑन लैंड, ज़मीन पे रहने वाले जो जानवर हैं, lion, elephant, horse, cow, tiger, ये सब ज़मीन पे रहने वाले हैं। बहुत सारे हैं। Animals fly in the sky, अब आसमान में उड़ने वाले जानवर जो हैं, जैसा कि ईगल है, क्रो है, स्पैरो है, पिजन है, अवल है। इसके साथ साथ फिर हमने देखा animals even live in our houses, हमारे घरों में भी कुछ एनिमल्स रहते हैं जिनको हम पेट एनिमल्स कहते हैं। कैट है, डॉग है, काउ है, गोट है, हॉर्स है। तो ये जो था हमारा आज का जो ये लेसन था वो था animals live in different place. तो नेक्स्ट इससे आगे हम जाएंगे। आज इतना ही, खुदा हाफिज़।